नमस्कार, मैं भाग्यश्री। INBCN news के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
12 हफ्ते के उच्च स्तर पर पहुंचा बिटकॉइन, इथेरियम भी 6 हफ्ते की ऊंचाई पर। आईटीआर फाइल करने की डेडलाइन बढ़ी, फिर भी लगेगी पेनाल्टी।
इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने corona वायरस महामारी को देखते हुए वित्त वर्ष 2020 और 21 के लिए आईटीआर फाइल करने की डेडलाइन 30 सितंबर 2021 तक जरूर बढ़ा दी है, लेकिन डेडलाइन बढ़ने का मतलब ये नहीं है कि आपको दंडात्मक ब्याज चार्ज से राहत मिल गई है, जिसका भुगतान सेल्फ असेसमेंट टैक्स या एडवांस टैक्स के केस में आउटस्टैंडिंग टैक्स लायबिलिटी के मामले में जरूरी होता है।
इनकम टैक्स एक्ट 1961 के 3 सेक्शन 234A, 234B और 234C के तहत टैक्स पेयर्स को बकाया टैक्स पर इंटरेस्ट देना जरूरी होता है अगर उसे इनकम टैक्स रिटर्न दाखिल करने में देरी होती है। सेक्शन 234A के मुताबिक आईटीआर फाइलिंग में देरी पर ब्याज लगता है। हालांकि सेक्शन 234A के तहत उन टैक्स पेयर्स को राहत मिलती है जिनका सेल्फ असेसमेंट टैक्स 1 लाख रुपए तक है, लेकिन अगर टैक्स लायबिलिटी 1 लाख रुपए से ज्यादा है उन्हें देरी पर ब्याज देना होगा। इसलिए भले ही इनकम टैक्स रिटर्न भरने की डेडलाइन 30 सितंबर हो, अगर आपकी टैक्स लायबिलिटी 1 लाख रुपए से ज्यादा है तो आपको अगस्त और सितंबर के लिए 1% के हिसाब से इंटरेस्ट देना होगा। Bureau report, INBCN news.
अगर आप इस बात से खुश हैं कि आपकी सैलरी बढ़ने के बाद आपकी टेक होम सैलरी ज्यादा हो गई है, तो आपकी ये खुशी ज्यादा समय तक नहीं रहने वाली है, क्योंकि नया वेज कोड लागू होने के बाद आपकी टेक होम सैलरी तो घटेगी, टैक्स का बोझ भी बढ़ सकता है।
किसी कर्मचारी की कॉस्ट टू कंपनी यानी सीटीसी में 3 से 4 कंपोनेंट होते हैं। Basic salary, house rent allowance, retirement benefits जैसे पीएफ, ग्रेच्युटी और पेंशन, और टैक्स बचाने वाले भत्ते जैसे एलटी और एंटरटेनमेंट अलाउंस। अब नए वेज कोड में ये तय हुआ है कि भत्ते कुल सैलरी से किसी भी कीमत पर 50% से ज्यादा नहीं हो सकते। ऐसे में अगर किसी कर्मचारी की सैलरी 50,000 रुपये महीना है तो उसकी बेसिक सैलरी 25,000 रुपये होनी चाहिए और बाकी के 25,000 रुपये में उसके भत्ते आने चाहिए। यानी अभी तक जो कंपनियां बेसिक सैलरी को 25 से 30% रखती थी और बाकी का हिस्सा अलाउंस का होता था, तो वो अब बेसिक सैलरी को 50% से कम नहीं रख सकती है। ऐसे में कंपनियों को नए वेज कोड के नियमों को लागू करने के लिए कई भत्तों में कटौती भी करनी पड़ेगी। नया वेज कोड लागू होने के बाद कर्मचारियों का सैलरी स्ट्रक्चर बदल जाएगा। इससे उन कर्मचारियों की टैक्स देनदारी ज्यादा हो जाएगी जिनकी सैलरी ज्यादा है।
क्योंकि उनके सारे भत्तों को सीटीसी के 50% के अंदर ही समेटना होगा, जबकि लोअर इनकम वालों को टैक्स की मार कम पड़ेगी। उनका पीएफ के लिए योगदान बढ़ेगा। उन्हें सेक्शन 80C के तहत 1.5 लाख तक के योगदान पर टैक्स डिडक्शन मिलेगा। इससे उनकी टैक्स देनदारी घटेगी। Bureau report, BCN news.
SBI के योनो एप्लीकेशन पर ग्राहक अब सिर्फ उसी फोन से लॉगिन कर सकते हैं जिसका मोबाइल नंबर बैंक के साथ रजिस्टर्ड होगा। बैंक ने ऑनलाइन बैंकिंग फ्रॉड से ग्राहकों को बचाने के लिए ऐसा किया है।
बैंक ने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर यह जानकारी दी है कि ग्राहक नए रजिस्ट्रेशन के लिए उसी फोन का इस्तेमाल करें जिसमें उनका बैंक के साथ रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है। यानी अब SBI YONO खाता धारकों को किसी अन्य नंबर से लॉगिन करने का प्रयास करने पर कोई ट्रांजैक्शन करने की अनुमति नहीं देगा। अब इस नए नियम के तहत आप ऐप को किसी भी फोन के जरिए लॉगिन नहीं कर सकते हैं, जबकि पहले कस्टमर्स किसी भी फोन से लॉगिन कर सकते थे। अब आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जिस मोबाइल में रहेगा, आप उसी मोबाइल से योनो की सुविधा का इस्तेमाल कर सकते हैं। बैंक ने कहा है कि वह इसके जरिए ग्राहकों के लिए सुरक्षा सुविधाओं को बढ़ा रहा है। Bureau report, BCN news.
सोमवार को क्रिप्टो करेंसी मार्केट में अच्छी खासी तेजी देखी गई। दुनिया की सबसे मशहूर क्रिप्टो करेंसी उसके भाव 12% चढ़कर 6 हफ्ते की ऊंचाई पर पहुंच गए हैं। इसी तरह इथेरियम के भाव 2300 के करीब पहुंच चुके हैं।
दुनिया की सबसे मशहूर क्रिप्टो करेंसी बिटकॉइन का भाव 12.5% बढ़कर 39,850 पर पहुंच चुका है। यह जून के मध्य के बाद बिटकॉइन का सबसे महंगा भाव है। इस बीच इथेरियम का भाव 3 हफ्ते के उच्च स्तर पर पहुंचकर $2,344 के भाव पर पहुंच चुका है। पिछले 3 महीने में भाव के हिसाब से बिटकॉइन के लिए यह हफ्ता सबसे बेहतर कहा जा सकता है। बिटकॉइन के भाव में तेजी आने के बाद अब इसे शॉर्ट करने वाले कारोबारियों का रुख बदल गया है। Bureau report, BCN news.
1 अगस्त से भारतीय रिजर्व बैंक ने पैसों से जुड़े नियमों में बदलाव किया है। इस बदलाव के बाद नेशनल ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस के नियमों में बदलाव किया है। ऐसे अब आपको अपनी सैलरी या पेंशन छुट्टी के दिन भी आपके खाते में आएगी।
आरबीआई के नए नियम के तहत अब बैंक ग्राहक अपने बैंक के एटीएम से हर महीने 5 फ्री ट्रांजैक्शन सुविधा का लाभ ले सकते हैं। इसके बाद के विड्रॉल पर उन्हें चार्ज देना होगा। आरबीआई ने वित्तीय लेन देन के लिए 15 रुपए से 17 रुपए तक और सभी केंद्रों में गैर वित्तीय लेन देन के लिए 5 रुपए से 6 रुपए तक प्रति लेन देन इंटरचेंज शुल्क में बढ़ोतरी की है। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
12 हफ्ते के उच्च स्तर पर पहुंचा बिटकॉइन, इथेरियम भी 6 हफ्ते की ऊंचाई पर। आईटीआर फाइल करने की डेडलाइन पड़ी, फिर भी लगेगी पेनाल्टी।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।